टैडी ऐसे नहीं करो यार, इज्जत से पेश आओ। क्या हो गया आपको?
ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ ਬਸ। हाँ।
ये है HinaBahar, जो अपने शोहर की वफात के बाद एक teddy bear के साथ जिंदगी गुजार रही हैं। हिना का खाना पीना, ओढ़ना बिछोना सब कुछ teddy bear के साथ शेयर करती हैं।
इसकी फीलिंग मैं जान जाती हूँ क्योंकि ये मेरे साथ है काफी देर से। इंसान आपको पता है ऊपर से कुछ और अंदर से कुछ और, ये मुझे तो कोई तकलीफ नहीं देता और मेरे साथ मुखलिस रहता है।
urdupoint की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।
टैडी ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਾ ਉਹ ਆ ਰਹੇ ਨੇ।
ਕੌਣ ਆ ਰਹੇ ਨੇ?
urdupoint ਵਾਲੇ।
ਅੱਛਾ।
ਉਹ Zain Babu ਦੀ ਟੀਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ?
ਇੱਥੇ ਨਾ ਵੜਿਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿਣਾ ਇੱਥੇ ਨਾ ਵੜਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿਣ ਡਿਆ, ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਬਸ। ਹਾਂ।
ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤੂੰ।
ਯਾਰ ਯੂਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਨਾ ਤੇ ਕਹਿਤਾ।
ਜਾਨ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ।
ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ। ਉਹ ਮੁੰਡਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦੇਣਾ। ਜੇ ਉਹ ਵੜਿਆ ਇੱਥੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦਿਓ। ਆਹ ਖਿੜਕੀ ਖੁੱਲੀ, ਖਿੜਕੀ ਖੋਲ ਪਿੱਛੇ, ਖਿੜਕੀ ਖੋਲ ਤੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਮੈਨੂੰ।
ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜੀ। ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਤੇ ਸਹੀ।
ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਜੀ, ਆ teddy bear ਦੇ ਭਾਗ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਏ, ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੇ ਚਾਂਸਸ ਆ ਗਈ ਹੈ।
ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੇਰੀ?
I hate you, I hate you, ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਆ। ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ, ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ ਕਹਿ ਕੇ।
ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦੱਸ।
ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਜੇ ਜ਼ੈਨ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਆਈ ਲਵ you.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान Zain Babu आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं urdupoint। मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं HinaBahar साहिबा, जिनके हस्बैंड की डेथ हुई तो इन्होंने इस teddy bear को अपने साथ रख लिया। सोती, खाती, पीती, उठती, बैठती, हर चीज़ इसी के साथ शेयर करती हैं। अगर कोई खुशी हो तब भी इसी के साथ, अगर कोई गमी हो तब भी इसके साथ। बच्चों की तरफ कम ध्यान और इस teddy bear की तरफ ज़्यादा ध्यान देती हैं। क्यों इस teddy bear को इतना ख़ास समझा हुआ है? क्यों इस teddy bear को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा समझा हुआ है? इसके साथ दोस्ती क्यों लगाई हुई है? दुनिया भरी पड़ी है, किसी इंसान के साथ दोस्ती क्यों नहीं? क्या इनको कोई मुखलिस मिलता नहीं है या फिर ये ज़्यादा मुखलिस है? आइए इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
जी वालेकुम सलाम।
क्या हाल है, खैरियत से?
ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸ਼ਲ ਕਰਨੀ?
हाँ जी, ऐसी बात नहीं है। अच्छा आप एक मिनट चुप करें। अच्छा और सब खैरियत है?
जी करम अल्लाह पाक।
अच्छा मुझे ये बताइएगा कि कितनी देर हो गई है इस teddy bear को आपके साथ?
इसको हो गया है 9-10 साल।
9-10 साल हो गए तो हस्बैंड की वफात को कितनी देर हुई है?
जी। उनको 11 बरस हो गए।
11 बरस हो गए हैं। खाती पीती उठती बैठती सारा कुछ इसी के साथ ही है।
बिल्कुल, ये मुखलिस दोस्त है क्योंकि ये आगे से कुछ कहता नहीं है।
ਮੂੰਹ ਵੇਖਦਾ।
अच्छा ये देखें, मतलब बदतमीज टाइप है ये, क्या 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 कह रहे हैं मतलब?
ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿ ਤੈਨੂੰ?
देखें आप ऐसे ना करें, ये मेहमान है हमारे, प्यार से पेश है, ऐसे तो ना ना बोलें आप प्लीज़। आप तो क्यूट बेबी हो मेरे,
ਮਹਿਮਾਨ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਵਰਨਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਥੁੱਕ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ।
ओ भाई तू ना कर इज्जत यार, तू ना कर, तू यार क्या मतलब अजीब किस्म का।
ਨਾ ਕਰ ਇੱਜ਼ਤ, ਨਾ ਕਰ।
अच्छा मुझे ये आप नहीं बोलो ना बीच में, क्यों हम उठ जाए, साइड पे हो जाएं।
ਉੱਠ ਜਾ, ਉੱਠ ਜਾ,
प्लीज़ डैडी ऐसे नहीं करो यार, इज्जत से पेश आओ। क्या हो गया आपको आज?
ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ ਬਸ। ਹਾਂ,
तो गुस्सा आया हुआ तो भाई गुस्सा किसी और पे निकाल लेना था, हमारे आने से पहले निकाल लेना था, हमारे सामने ज़रूर गुस्सा निकालना।
जेलस हो रहे हो
ਉਹ ਚੱਲ ਯਾਰ, ਜਾ ਇੱਥੋਂ ਉੱਠ।
अच्छा जब खुश होती हैं तब भी ये पिज्जे बांदर के साथ अपनी सारी जो है वो खुशियाँ शेयर करती हैं।
ਓਏ ਓਏ,
आप? क्या कह रहे हैं आप? ऐसी लैंग्वेज तो इसके साथ ना यूज़ करें ना, ये तो बहुत क्यूट और बहुत अच्छा है मेरा डैडी, बहुत इज्जत करता है। आप देखें आपको कुछ कह रहे हैं?
हैं
ਇਹਨੂੰ ਕਰਨ ਦੇ, ਕਰਨ ਦੇ, ਕੈਸਾ ਦਾ ਮੂੰਹ ਜਿਵੇਂ ਧੋਤੀ ਚ ਨੇਰੀ ਆਈ ਹੁੰਦੀ।
यार ये क्या है, जुगते भी आती हैं इसको तो, चवल इंसान।
ਓਏ
अच्छा मुझे ये बताएं कि कैसे बातें करती हैं इसके साथ, कैसे ज़िंदगी गुजार रही हैं?
मैं कोई भी बात होती है, मैंने आज इसको बताया था कि आज इंटरव्यू वाले आ रहे हैं तो ज़रा प्यार से इज्जत से पेश आना है, और इससे मशवरा भी किया था कि मैं कौन सा ड्रेस पहनूँ और कैसे तैयार हूँ, तो ये फिर इसकी फीलिंग मैं जान जाती हूँ क्योंकि ये मेरे साथ है काफ़ी देर से।
ਓ ਭਾਈ, ਮੇਰੀ ਲੱਤ ਤੋਂ ਕੋਣੀ ਚੁੱਕ ਲੈ।
ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਜਾਣਦਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ teddy bear ਜਾਣਦਾ है ना।
जी बिल्कुल ऐसी है।
ਓ ਭਾਈ,
अच्छा हिना साहिबा आप करती क्या हैं?
मैं टिकटॉक बनाती हूँ, स्नैप पे और टिकटॉक पे, और बेसिकल मैं यानी कि सिंगर थी।
ਓ ਯਾਰ, ਲੱਤ ਤੋਂ ਕੋਣੀ।
ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਆਖਰਤ ਬਣਾਉਣ ਡੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਟਿਕਟੋਕ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪਏ ਹੋ।
ਓਏ,
नहीं आखिरत तो फिर वो तो आनी ही आनी है, उसका तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन जब तक ज़िंदा है तब तक तो हम अपना दिल को खुश कर सकते हैं ना।
अच्छा किसी इंसान के साथ दोस्ती क्यों नहीं कर लेती आप?
ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਆ?
इंसान आपको पता है ऊपर से कुछ और अंदर से कुछ और, डसने में एक सेकंड लगाते हैं। ये इससे मोहब्बत करती हूँ तो ये मुझे तो कोई तकलीफ़ नहीं देता और मेरे साथ मुखलिस रहता है और मेरा दुख सुख सुनता है।
ਓਏ ਓ ਭਾਈ, ਮੇਰੀ ਕੋਣੀ ਚੁੱਕ ਓਏ।
ये आपका दुख सुख सुनता जी। और यार की है यार, क्या यार तकलीफ है यार, ये क्या मतलब कौन ही चुभ गई है, मतलब टांग तुम्हारी जख्मी हो गई है, कौन इतना चुभा, क्या मतलब समझाए ना इसको प्लीज थोड़ा सा।
ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ, ਕੋਣੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਚੋ
क्यों कर रहे हो ऐसे डार्लिंग, बात सुनो, तुम तो बहुत प्यारे हो
ਅਜੀਬ।
हेलो
जी, मेहमान है आप तो मेरे साथ हो हमेशा के लिए, क्यों जेलिस हो रहे हैं?
ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ,
ये हमारे मेहमान हैं, ऐसे ना करें।
ओ भाई चले जाता हूँ, चले जाता हूँ, क्या हो गया यार, चले जाता हूँ।
ਤੇ ਉੱਠ, ਉੱਠ ਫਿਰ, ਉੱਠ ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਜਾ।
मतलब ये हर किसी के आने पे ऐसे ही करता है।
नहीं बस आपको कभी देखा नहीं इसलिए ये, इसलिए ऐसे।
ਵੇਖਿਆ ਮੈਨੂੰ, ਵੇਖਿਆ, ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਇਹਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ, ਤੇਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀਆਂ ਮੈਂ
है वो देखे वो क्या कर, क्या ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ, ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ, ਕਿੱਧਰ ਦੇਖਿਆ?
ਤੇ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੇਖਿਆ।
वो कह रहा मैंने देखा,
हाँ वो शायद आपको जानता है इसलिए आपसे जेलस हो रहा है।
जानना मेरा बचपन का दोस्त है, मेरे नाल बैंटे खेलता रहा।
तो देखता होगा ना, आपकी वीडियो देखता होगा, जब मैं देखती हूँ तो ये भी देखता होगा।
हाँ फिर देख, फिर ठीक है यार टैडी, आपकी मेहरबानी है, कुछ बातें कर लेने दो, उसके बाद आप जो कहोगे हम आपके लिए, आपके साथ करने के लिए तैयार हैं, ठीक है ना?
ਯਾਰ ਤੂੰ ਉੱਠ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਤੂੰ।
मरे। ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਚਸ ਭਿੱਜੀ ਹੁੰਦੀ, ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ।
ਮਾਚਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰਿਸ਼ ਭਿੱਜੀ ਹੁੰਦੀ, ਉੱਠ।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि शादी क्यों नहीं की हस्बैंड की डेथ के बाद?
शादी का ख़ास वजूहात यही थी कि मेरी माशाअल्लाह 5 बेटियां हैं, तो बेटियों वाला घर था, इसलिए मैं किसी आदमी को, नए आदमी को, किसी को घर में नहीं लाना चाहती थी।
अच्छा,
जी, ये ख़ास वजह है।
बच्चों की सबकी शादी हो गई है?
नहीं, 2 बेटियों की शादी हुई हुई है और एक बेटे की, बाकी एक बेटी जो है वो जॉब करती है, 2 छोटी जो है वो स्टडी कर रही हैं।
तो सुना है कि आप सिंगर भी हैं?
जी बिल्कुल, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी बचपन से शौक़ था, तो कुछ अरसा मैंने काम भी किया है, तो ना रिस्पॉन्स मिलने की वजह से फिर बस।
ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਆ ਗਿਆ।
और यार ठीक है,
ਮੀਸਣਿਆ, ਓ ਮੀਸਣਿਆ, ਉੱਠ।
ये क्या है ये, मतलब इसको
ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਕੋਣੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਭਦੀ ਹੈ।
यार,
ਮੀਸਣਾ ਮੀਸਣਾ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੀਸਣਾ ਮੀਸਣਾ।
ना करो ऐसे बेबी, आप तो क्यूट हो ना, आप तो मेरे दोस्त हो, मैं आपके पास हूँ, पता है ना आपको।
ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ।
आपके सिवा मैं किसी से बात नहीं करती।
ओ भाई ये यहाँ पर ऐसे रखने से, ओए ओए यहाँ पर रखने से कुछ नहीं होता, मैंने सिर्फ ऐसे रखा है, ऐसे रखा है और कुछ भी नहीं है।
मैं तेरे रखा नहीं, मैं तेरे रखा रख ले।
रख ले रख ले रख ले, तू रख ले। ਐਵੇਂ जी मैं रख के वहां ਤੈਨੂੰ।
हाँ अजीब।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि मतलब ये आपके पल्ले कैसे पड़ गया?
ओए जा जा बल्ले।
बस ये इसका साथ था मेरी ज़िंदगी में, तो ये आ गया।
हाँ I love you.
Gift हुआ वो मुझे बर्थडे पे गिफ्ट हुआ था, बच्चों ने किया था।
किधर से? अच्छा, बर्थडे पे बच्चों ने गिफ्ट किया था और <laughs> ये साथी बन गया बाप जी।
बिल्कुल, ये अब मेरा सब कुछ यही है।
ਦੰਦ ਕੱਢਣ ਡਿਆ।
हाँ
अच्छा, कैट भी रखी हुई है बड़ी खूबसूरत सी।
जी, वो भी मेरी दोस्त है, मेरी बेटी है, छठी बेटी है यानी कि।
ਤੇ ਮੈਂ
हाँ जी, वो भी मुझसे बहुत यानी कि करती है। मैं उस बच्चे कहते हैं, जेलस होते हैं, सारा प्यार इसी पे लुटा दो मम्मा, क्या हो गया आपको।
कितने फॉलोअर्स हैं टिकटॉक पे?
ਇਹਨੂੰ ਦੱਸੋ ਦੱਸੋ, ਇਹਨੇ ਆਈਡੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਵਾਣੀ ਹੋਣੀ, ਆਈਡੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਵਾਣੀ ਇਹਨੇ।
तो टिकटॉक पे तो कम है, 4-5 हज़ार है, और स्नैक पे ज़्यादा है।
कितने स्नैक पे कितने?
स्नैक पे होंगे कोई 10-15 हज़ार अभी, क्योंकि काम अभी शुरू किया जी।
ਹੁਣ ਐ ਨਾ ਕਹਦੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਆਈਡੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦੋ, ਆਈਡੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦੋ ਮੇਰੀ ਵੀ।
और नहीं कहंदा यार, नहीं कहंदा। हुण मैं ना कह दी कि मेरी भी आईडी मेंशन कर दियो यार, मतलब मेरे अपने 7.5-8 लाख फॉलोअर्स हैं, मैं इनको कहूँगा कि मेरी आईडी मेंशन कर दो।
ਉਹ ਵੀ ਮੰਗ ਮੰਗ ਕੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਹੋਣੇ, ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਲਾਈਕ ਕਰਦਾ ਈ?
इसको समझाएं प्लीज़ थोड़ा सा, क्या मतलब ये।
बेबी ऐसे नहीं करते ना, देखो आपको मेरी बात की समझ नहीं आ रही, मैं कितना प्यार से समझा रही हूँ, अब फिर मैं गुस्सा हो जाऊँगी, फिर अच्छे रहोगे।
ਤੇ ਜੈਸੇ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ, ਜੈਸੇ ਇਹ ਕਰਨ ਡਿਆ ਵਾ।
बेटा ਤੂੰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆਵਾਰਾ ਔਰ ਫਜ਼ੂਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰ, ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੌਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। अच्छा, इसका मतलब ये है कि बचपन के शौक हैं वो अब टिकटॉक के ज़रिए पूरे किए जा रहे हैं।
ਮੈਂ ਤੇ ਬੜਾ ਗੌਰ ਕਰਨ ਡਿਆ ਨਾ।
जी जी बिल्कुल, बचपन से शौक़ था सिंगिंग का, और अब स्नैक और टिकटॉक के ज़रिए मैं अपना शौक़ पूरा कर रही हूँ। और कुछ मैंने वीडियोस भी डाली हुई हैं अपनी आवाज़ की, वॉइस की, और कुछ वैसे भी वीडियो बना लेती।
अच्छा, कुछ सुनाए ना, जो आपके व्यूवर्स देख रहे हैं उनको कुछ सुनाए।
ਇਹਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਸੁਣਾਓ, ਗਾਲਾਂ।
जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, करम अल्लाह पाक का।
<laughs> ये नहीं, ये तो मुझे पता चल गया कि करम अल्लाह पाक का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कोई चांस वगैरह नहीं मिला या कोई रिकॉर्डिंग नहीं करवाई, कोई गाना शाना रिकॉर्ड नहीं करवाया?
इंडस्ट्री में आपको पता है लोग कैसे रिएक्ट करते हैं, इसलिए जो है फिर पहले कुछ हमसे चाहते हैं, हाँ, फिर उसके बाद कुछ वो करते हैं, तो इसलिए जो है ना वो फिर मुझे इंडस्ट्री छोड़ के घर बैठना पड़ा।
क्या रिएक्ट करते हैं? अच्छा, हर जगह पर ऐसे ही है।
आप माहौल को देख रहे हैं, माहौल में क्या चल रहा है, इसलिए फिर जो है ना फिर दिल ही नहीं किया।
अच्छा, ये तो एक teddy bear है, इसको कैसे आप मतलब सारा कुछ सुनाती हैं, कैसे मतलब ये तो कहने की बातें हैं ना। असल मुझे ये बताएं कि हस्बैंड की वफात के बाद क्या कमी महसूस हुई और किन चीज़ों का एहसास होता है अब?
जी बिल्कुल, ये बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। ये तो एक हंसी मजाक था। बाकी बात रही साथी की, जो मेरे शौहर हस्बैंड थे, उनके बाद बहुत ज़्यादा ही मुश्किलें उठानी पड़ी। 5 बेटियां, घर में मेरा सिलसिला, वो बड़ी मुश्किल से मैंने जो है ना मैनेज किया है। और उसके अलावा जो है अखराजात जो हैं, मैं ख़ुद काम करती थी, मेरी बेटी भी मेरे साथ होती थी घरों में लोगों के, तो आस्ता आस्ता काफ़ी यानी कि अल्लाह पाक ने फिर जो इंसान अपनी नीयत पे चल पड़ता है ना तो फिर अल्लाह भी उसका साथ देता है। फिर इसी दौरान मैंने सिंगिंग का आगाज़ किया, शाहनूर स्टूडियो, उधर लोगों ने, कुछ लोग प्यार भी करते थे, इज़्ज़त भी करते थे, बट कोई जो है ना रिस्पॉन्स नहीं देता था, बस वो काम नहीं मिलता था अच्छे से, बस कुछ लोग जो है वो करते थे, कुछ नहीं करते थे, इग्नोर करते थे, और लूटने वाले ज़्यादा होते हैं उधर, आपको पता है, देने वाला कोई भी नहीं होता। फिर इसलिए फिर वो भी मुझे छोड़ना पड़ा। फिर लोगों के घरों में काम किया, फिर जो है बच्चों की परवरिश करती रही। मैं मैसेज देना चाहूँगी, मर्द के अलावा घर बिल्कुल अधूरा है। इसी तरह जो है ना एक दफ़ा हम अपने उधर घर ढूंढ रहे थे रेंट का, तो एक आंटी आगे से मिली, उसने पूछा कि आप औरतें औरतें हो, घर में आपके साथ कोई मर्द नहीं है? तो मैंने कहा नहीं, मेरे हस्बैंड जो है ना वो वफ़ात पा चुके हैं। तो बड़ी हैरान सी हो गई और उसने कहा कि आपका कोई मर्द नहीं है, आपका कोई वारिस नहीं है?
नहीं, आपका कोई वारिस नहीं है।
मैंने कहा नहीं, क्यों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक है ना हमारे वारिस, वो हमारे लिए सब आसानियाँ पैदा करेंगे। और मैं तमाम औरतों को यही कहना चाहूँगी कि अपने शौहर की, मर्द की इज़्ज़त करें और उनके साथ चलें शाना बशाना, और उनको ना टेंशन दें और ख़ुद भी टेंशन ना लें।